PCS current news programme में आपका स्वागत है। PCS current news में चर्चा का विषय है पहला अतुल्य भारत अंतर्राष्ट्रीय क्रूज सम्मेलन 2022। भारत का पहला अतुल्य भारत अंतर्राष्ट्रीय क्रूज सम्मेलन यानी IIICC संयुक्त रूप से भारत सरकार के बंदरगाह, जहाजरानी एवं जलमार्ग मंत्रालय और फिक्की द्वारा Mumbai में आयोजित किया गया। केंद्रीय पत्तन, पोत परिवहन एवं जलमार्ग मंत्री श्री सर्बानंद सोनोवाल ने इस सम्मेलन का उद्घाटन किया। कैप्टन क्रूजो इस सम्मेलन का लोगो और शुभंकर है। सम्मेलन का मुख्य उद्देश्य भारत को एक क्रूज हब के रूप में विकसित करना है। इस सम्मेलन में रिवर क्रूजिंग की क्षमता और क्रूज पर्यटन, सफलता की कहानियां और गंतव्य विकास आदि कार्यक्रमों का भी आयोजन किया गया। इस सम्मेलन के दौरान घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय पर्यटकों को Come, Cruise in India के लिए आमंत्रित किया गया। देश में क्रूज पर्यटन के विकास के लिए एक सक्षम पारिस्थितिकी तंत्र खड़ा करने हेतु भारत सरकार ने एक उच्च स्तरीय समिति का गठन किया है। इस समिति में सरकारी अधिकारियों के अतिरिक्त क्रूज उद्योग के प्रतिनिधि भी शामिल हैं। इस पहल के अंतर्गत सरकार क्रूज यात्री यातायात को मौजूदा 4 लाख से बढ़ाकर 40 लाख करना चाहती है। देश में क्रूज पर्यटन उद्योग को बढ़ावा देने के लिए भारत सरकार ने कुछ पहलें की हैं। बुनियादी ढांचे के उन्नयन, बंदरगाह शुल्क को युक्ति संगत बनाना, निष्कासन शुल्क को हटाना, क्रूज जहाजों को प्राथमिकता देना और ई वीजा सुविधा प्रदान करना आदि। इस सम्मेलन के आयोजन में 4 थीम आधारित तटीय गंतव्य सर्किट को सक्रिय क्रूज मांग के लिए विकसित किए जाने की भी बात कही गई है। गुजरात तीर्थ यात्रा, पश्चिमी तट सांस्कृतिक एवं प्राकृतिक पर्यटन, दक्षिण तट आयुर्वेदिक कल्याण पर्यटन और पूर्वी तट विरासत पर्यटन।